Madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan Rajasthan के चुनावी प्रचार अभियान के लिए राजधानी Jaipur पहुँचे, जहाँ उन्होंने A1TV से खास बातचीत में गहलोत सरकार पर कई आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों और उनके कार्य से जनता प्रभावित है, इसीलिए Rajasthan और Madhya pradesh में दोनों जगहों पर bjp की डबल इंजन की सरकार बनेगी। शिवराज सिंह से खास बातचीत की हमारे वरिष्ठ संवाददाता दुर्गेश एन भटनागर ने।
चुनाव का जो प्रचार है वो चरम पर है। हमारे साथ अभी Madhya pradesh के मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan साहब हैं, जरा उनसे जाने की क्या नब्ज कह रही है। क्या लगता है सर, कैसी स्थिति है?
अब तक का सबसे बड़ा बहुमत bjp को Rajasthan में मिलेगा, क्योंकि जनता बेकरार है प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में Rajasthan के विकास के लिए, और डबल इंजन की सरकार की दरकार है। ये सब कह रहे हैं क्योंकि कांग्रेस की सरकार ने बर्बाद कर दिया Rajasthan को।
एक, अ, बयान आता है राहुल गांधी का कि प्रधानमंत्री को पनौती कहा है। आपने अब तक, अ, पहले उनको चाय वाला कहा, उसको हथियार बनाया, आपने चौकीदार कहा उन्होंने, तो आपने उसको हथियार बनाया, तो क्या पनौती शब्द को भी हथियार बनाएगी bjp?
bjp नहीं, जनता। राष्ट्रीय शर्म है राहुल गांधी, जो देश की हार पर प्रसन्न होते हुए इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जो देश विरोध की सीमा तक जाता है। जनता इसको बर्दाश्त नहीं करेगी।
Rajasthan के अगर मैनिफेस्टो को देखें तो mp से सारा का सारा जो है वो कट कॉपी पेस्ट किया है। क्या वो इम्पैक्ट है कि mp में जनता जो है वो, अ, उस मैनिफेस्टो को बहुत अच्छा मान रही है?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार Madhya pradesh में है, भारतीय जनता पार्टी यहाँ भी चुनाव लड़ रही है, तो जनता के हित के लिए जो आवश्यक है वो भारतीय जनता पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में Rajasthan में भी लाई है। अब Madhya pradesh में अगर अच्छा हुआ है कुछ तो निश्चित तौर पर Rajasthan में भी वो अच्छा होना चाहिए। Rajasthan में कुछ अच्छा होता तो हम भी उससे लेते हैं जब हमारी सरकार थी। तो
गहलोत साहब गारंटियां दे रहे हैं, कितना इम्पैक्ट होगा?
गहलोत साहब के चेहरा ऐसा हो गया है कि लोग उनकी गारंटी का मतलब हार सुनिश्चित करेंगे, क्योंकि कुशासन, भ्रष्टाचार, महिलाओं पर अत्याचार, सांप्रदायिक दंगे पराकाष्ठा हो गई, और इसलिए Rajasthan की जनता अगर सबसे ज्यादा चिढ़ती है तो गहलोत जी के चेहरे से ही।
दोनों, अ, अगर स्टेट की बात करते हो आ रही है,
भाजपा आ रही है।
तो ये थे मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan साहब। अ, उनका कहना है कि दोनों ही स्टेट में जिस तरीके से काम किए गए हैं bjp के द्वारा, मोदी के द्वारा, उसको लेकर जनता जो है वो एक बार फिर से मैंडेट देती हुई नजर आ रही है। कैमरा पर्सन जितेश के साथ दुर्गेशन भटनागर, A1TV, Jaipur.